बाइलोजी एसपेर रेस्थ को मेरे असलाम, 9th क्लास बाइलोजी के साथ, इन दे लेक्चर वी अरुएंग तो डिसक्स अबाट वाइट ब्लॉड शेल्स लास्ट लेक्टर में हमने रुपीसी की बात किती रट ब्लॉड सेल्स की, and in the lecture we are going to cover white blood cells and platiates white blood cells का जो alternate name है जी वो है लीफो साइट इस वर्ड में जो वर्ड लीफो है इसका मतलब होता है जी वाइट ठीक है and साइट का मतलब मैं लास्ट नी बता चुका सेल्ड मतलब के ऐसे सेल्ड जो के या वाइट है या फिर तलर लेस colorless आरकार white blood cells, neukosides और इस आर्डा military army of human body आर्मी लास्ट टाइम हमने बार किती है जो हमारे red blood cells है वो civilians है तो जो हमारे white blood cells है ये आर्मी है हमारी body ये हमें defend करती है अच्छा इन में कोई as such pigment नहीं होता red blood cells में हमने कहा था जी hemoglobin है जिसकी वज़ा से उनका color red है बट हमारे पास white blood cells में ऐसा कोई pigment नहीं होता जिसकी वज़ा से ये colorless होता है और इनका तो life span है ये भी fix नहीं है कोई नहीं कह सकता कि एक फौजी कितना अर्शा जिन्दा रहेगा वो 60 साल की दिनकी पूरी करेगा या फिर उससे पहले ही to the gods in the same way white blood cells की life span का as such कोई hard and fast नहीं कहरे सकते के 120 दिन ही white blood cells रहेंगे या years तक रहेंगे no अगर आपके body में कोई foreign party कलाता है कोई bacteria आता है कोई virus आता है तो उसके fight के दौरान आपके white blood cells की death को सकते तो आप उनकी life span के बारे में कोई hard and fast figure नहीं बता अच्छा उसके बाद आप आप आपके white blood cells की दो टाइब एक होते है ग्रेनुलो साइट्स और दूसरे होते है एक ग्रेनुलो साइट्स नहीं जो में जो उनका साइटोप्लास्म है वो ग्रेनुलर होता है अब ग्रेनुलर क्या होता है देखिए आपए glass लेंगे गिलास में वाटर फिल करें वाटर फिल करने के बाद कोई ऐसा सॉलेड मैटेरियल जो वाटर में सुल्यूट आ हो चोटे-चोटे दाने ही डागा अब यह जो यह टोटल जो सुल्यूशन बन गया ना यह ग्रैनूलर बन गया इसमें कुछ ऐसे पार्टिकल हैं जो के लिक्वेड के साथ ना ही सुल्यूब हो रहे हैं बल्कि एक मिक्सर सा बना रहे हैं और उनमें वाज़र डिफेंस किया जा सकता है तो यह एक ग्रैनूलर साइटो प्लाज हो अगर इसमें से यह क्लियर आपके जो पार्टिकल्स हैं यह ना हो इन्हें रिमूव कर दिया जाए है तो यह आपका एक क्लियर सल्यूशन बन गया एक क्लियर साइटो प्लाज बन गया जो के ए ग्रैनूलोसाइट कला है चीक है अब बात करते हैं बुक लाइन्स दीज और कलर लैस होते हैं डॉंट है पिगमेंट कोई पिगमेंट में मौझूद नहीं था इस नग गडिया फ्लुट विजल ये बल्के एक और सिस्टम भी मैंने आप बताया था लिमफिक सिस्टम उस लिमफिक सिस्टम का जो लिंफ फ्लुएड है वह मसल्स है मसले टीशूज को एक्स्टेक्ट किया जाता है इन दै सेम वह यह भी फ्लुएड टीशूज के जो एक क्यूबिक मिली मिली मिटर जब आप बलॉड के लेती हैं तो उसमें 7000 से 8000 वाइट बलॉड बलॉड इसमें रेंग फ्रम मॉंस तो इवन ये अब उसकी किस्मत पे है वो कितना जी सकता है उसमें आपके बलॉड बलॉड अवी कितना है। था मॉंस तो कितना पो इसमें रेंगा sheriff सbiaस्वेत्ता है। मॉंस तो कितना गूड इसमें आपके ख्यां वोसी हीपा there are two main type of the WBCs white blood cells की दो type है first are granulocyte वो cells वो white blood cells जिनका जो cytoplasm होगा वो granular होगा और दूसरे जो है वो है A granulocyte A means not granulocyte वो cells जिनका cytoplasm granular नहीं होगा A not A granulocyte वो cells वो white blood cells जिनका cytoplasm clear होगा granular नहीं है अब जो granulocyte हैं उनमें तीन further type हैं हमारे पास सबसे पहली जो है हमारे पास वो है neutrophils second जो है हमारे पास isynophils isynophils and the last one are basophils अब इनके लिए आपने एक छोटी सी line रखना G नहीं बस चीक है अब इसमें से आप बज़े जी है ये granulocyte को रिप्रेजेंट रहे आप आपने आगे ती टाइप्स हैं कौन सी आप ये आप ये आप ये नुट्रोफिल्स ये destroy small particles by the phagocytosis phagocytosis last lecture में मैं बता चुपा हम ये cell heating possible है जो foreign particle आपके blood stream में enter होगा इसको ये cells अपने अंदर engulf करके उसको destroy कर दे destroy कर दे destroy कर दे छीक है इसीनों fields जो है हमारे पास इसीनों inflammation और particles को जो parasites हैंगे उन्हें kill करें inflammation और kill best of fields जो है ये blood clotting best B से blood clotting B से blood clotting करेंगे जहां से जो ये rupture हो रही है और bleeding हो रही है वहां पर ये blood clotting में helpful में अब हमारे पास जो है ए granulosa के लिए एक और line है वह आपने जाए अगर तुम मूं बंद रखो रख लो क्योंकि हमने lymphocytes को भी तबर करना है तो ये अगर जो होगा ये आपके A granulosaid को रिप्रिजेंट तुम T type cells मूं monocytes और बंद इससे जो B word है आप B type cells कर सकते हैं और ये लास्ट का है आपका ये lymphocytes को रिप्रिजेंट B lymphocytes T lymphocytes और monocytes ये आपके पास एक line होगी जब भी आपके A granulosaids को mind में लाएंगे तो आपके पास ये line आ जाएगी अगर तुम मूँ बंद रख लो means A granulosaids वे कौन-कौन से cells है T type cells है B type cells है और आपके monocytes छीक है इनका जो cytoplasm है वो clear होगा include the monocytes monocytes क्या करेंगे macrophages which engulf the germs macrophages होते है macromene होता है large और phages होता है eater मतलब के ये आपके जो germs आएंगे उनने kill करने के लिए large eaters produce करते हैं ये large eater का work perform करते हैं उनने जल्दी से engulf करते हैं B और T lymphocytes produce antibodies antibodies पहरा करते हैं और kill germs anti-against bodies foreign particles foreign particles जो आपका कोई भी हो सकता है bacteria हो सकता है उसके खिलाफ जो आपके particles produce होंगे जो नहीं kill करेंगे वो आपके antibodies होंगे और ये आपके germs को kill करेंगे and these are the types of white blood cells WVC granulocytes and A granulocytes next हमारे पास एक छोता सा topic है वो है हमारा platelets वो देखते हैं कि platelets क्या बलावती है platelets को भी एक नाम दिया गया platelets को नाम दिया गया जी thrombocytes अब पता नहीं क्या गलती होगे विचारे से इतना वो strong उसको name दे दिया thrombocytes the word thrombo is derived from thrombus कहां से thrombus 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 कहते है cloths को sites मैं बता चुका कहते है cells को वो cells cloths बनाने में helpful थाबित है platelets they are not cells यह cells नहीं है यह fragments है कुछ मतलब के आपके पास एक particles है उन्हें आपको धागे नुबार कह लही है यह आपकी क्या है particles है अब यह बंते का है bone marrow में cells होते है mega carryo size mega large carryo कहते है nucleus और size का तो आपको पता योगा cells bone marrow में mega carryo size इस नामी cells होते है वो cells जितका nucleus है वो खुड़ा size में बड़ा उन cells में यह particles बनते है छीक है इनके पास कोई nucleus नहीं होता कोई pigment नहीं होता और जब यह आपके blood stream में आते है तो blood clotting में helps आते हैं they don't have any nucleus कोई nucleus नहीं है कोई pigment नहीं होता 1 millimetre cubic of the blood contain approximately 2,5 double zero double zero मतब क्या आपके पास यह धाई large platyliates एक cubic blood में the average lifespan of the blood platyates is approximately from 7 to 8 days platyates help in the blood clotting function क्याजी blood clot करते है the clot serves as a temporary seed at the damaged area आपका एक muscle पे damage आया वहां से blood clotting होई तो यह platyates वहां पर collect होना start हो जाएंगे और उस hole को उस infection को क्या कर देंगे तो बंद कर देंगे by cloth blood को भी clot कर वाएंगे और यह ऐसे ही वर्ड perform करते हैं जैसे अगर आपको लोग बाकिफ हों खाला सुना हो अगर आपको अगर कोई शराई की है तो उसे पता होता मैनरजी से ही कहते है तो या फिर यह कर लेंगे एक आपके पास नदी है और उसकी जो एक bank है एक उसका किनार है वो तूट गया तो यहां से पानी क्या हो रहा है निकल रहा है तो आपको लाजमी सी बात है यहां पर कोई ऐसे solid material रखना पड़ेगा पथर रखने पड़ेंगे या फिर आपको बोरियों में मट्टी या रेद बंद करके रखने पड़ेगी जो के इसको रोकने के लिए helpful साब है तो आपके platelets भी वही पत्थर हैं जो के वहां पर जातार ठैरते हैं और blood को clot करने के लिए helpful साब है उस passage को बंद करने के लिए आपके पास यह fragments यह particle helpful साब है यह थे हमारे पास platelets और wild birds next lecture में हम बात करेंगे यूकीमिया हो गया यूकीमिया हो गया अब उस पर बात करेंगे तब तक रेक्टिक अपना ख्यार stay blessed अलाहाफ़ आप आप